इस वीडियो में Live Demo पूरा प्रोसेस जानेंगे CS executive and CS professional का Admit card December 23 का कैसे डाउनलोड करोगे। और हाँ स्टूडेंट्स, आप चाहो तो mobile phone से डाउनलोड कर सकते हो या लैपटॉप या डेस्कटॉप से। डाउनलोड करने के बाद आपको प्रिंट आउट निकलवाना होगा। प्रिंट आउट आप चाहो तो ब्लैक एंड व्हाइट निकलवा सकते हो या नहीं तो कलरफुल प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था, जो लोग रेगुलर फॉलो करते हैं, 12 दिसंबर 2023 आज के डेट में आप लोगों का Admit card रिलीज होगा। तो ऐसा ही हुआ कि आज के डेट में आप लोगों का Admit card रिलीज हुआ। डाउनलोड प्रोसेस बताने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब। Admit card Download करने के लिए सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, लेटेस्ट अनाउंसमेंट वाला सेक्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे Admit card Download करने का लिंक मिल जाएगा। इस लिंक पे क्लिक करोगे तो 17 डिजिट का अपना रजिस्ट्रेशन नंबर लिखोगे, गेट Admit card पे क्लिक करोगे तो आपका Admit card Download हो जाएगा। और एक और बात, अगर आप इस लिंक पे क्लिक करते हो जून 23 लिखा हुआ शो करता है तो रिफ्रेश करना पेज को, और अगर mobile phone से देख रहे हो तो वहाँ पे ऐसा शो कर रहा है तो लैपटॉप या डेस्कटॉप से डाउनलोड करने का कोशिश करना। एग्जाम्पल के लिए इस टाइप का आप लोग रजिस्ट्रेशन नंबर लिखोगे, स्लैश करके लिखना है रजिस्ट्रेशन नंबर, 17 डिजिट टोटल हो जाएगा रजिस्ट्रेशन नंबर। अगर स्लैश करोगे ना दो वर्ड तो 17 डिजिट टोटल हो जाएगा। और इसके बाद गेट Admit card पे क्लिक कर देना है। जैसे ही गेट Admit card पे क्लिक करोगे तो आप लोग अपना अपना Admit card Download कर पाओगे। और हाँ, अगर आपका Admit card Download हो पाता है तो कमेंट बॉक्स में thank you लिखिएगा। और एक और बात, Admit card Download करने का लिंक का ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। उस लिंक पे क्लिक करके ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अपना 17 डिजिट का रजिस्ट्रेशन नंबर लिखो, स्लैश दो जगह करोगे ना, एग्जाम्पल के लिए मैं शो करवा दिया हूँ, ठीक है, तो आपको 17 डिजिट टोटल हो जाएगा। गेट Admit card पे क्लिक करना है, आपका Admit card आपके सामने आ जाएगा। स्टार्टिंग का दो पेज को प्रिंट आउट निकलवा के ले जाना है। आप चाहो तो कलरफुल प्रिंट आउट निकलवा सकते हो या नहीं तो ब्लैक एंड व्हाइट। जैसे ही गेट Admit card पे क्लिक करोगे आपके सामने Admit card आ जाएगा। ऊपर में ही डाउनलोड Admit card का लिंक शो करेगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही उस पर क्लिक करते हो तो आपका Admit card Download हो जाएगा। एक बार फिर से बोला, ऊपर में ही डाउनलोड Admit card का लिंक शो करेगा। इसको क्या करना है, डाउनलोड कर लेना है और प्रिंट आउट निकलवा लेना है। स्टार्टिंग का दो पेज को आपको डाउनलोड करना है। जहां तक टीचर का सिग्नेचर करने का ऑप्शन होता है वहां तक आपको प्रिंट आउट निकलवाना है। एक बार फिर से बोले, आप चाहो तो कलरफुल प्रिंट आउट निकलवा सकते हो या नहीं तो ब्लैक एंड व्हाइट। इंस्ट्रक्शन को आपको डाउनलोड नहीं करना है, सिर्फ आपको जहां पे सिग्नेचर करने तक का ऑप्शन है वहां तक का प्रिंट आउट निकलवाना है, स्टार्टिंग का दो पेज का। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया है। कमेंट बॉक्स में thank you लिखिएगा। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए वीडियो।